हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दुर्गेश कुमार है और फ्रेंड्स आज की ये जो हमारी वीडियो है इसमें हम लोग एक सी लैंग्वेज का प्रोग्राम बनाएंगे, यानी यूजर से हम आ, कुछ दिन के नंबर डलवाएंगे, जैसे 400-500 दिन डलवाएंगे ऐसे, और उस 400-500 दिन में कितने ईयर होंगे, कितने month होंगे और कितने डेज होंगे, ये हमें आ, निकालने का प्रोग्राम बनाना है। तो चलिए हम यहाँ से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने जितने भी इस प्रोग्राम में अपने प्रोग्राम से रिलेटेड हेडर फाइल की रिक्वायरमेंट है उसे मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दिया है। ये हमारा मेन फंक्शन है और फिर ये मेरा करली ब्रेसेस के अंदर से हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होता है। और सबसे पहले मुझे यहाँ पर बनाने होंगे वेरिएबल। तो वेरिएबल बनाने से पहले मुझे डाटा टाइप्स बनाना होता है, जो कि मैं इंटीजर डेटा टाइप्स ले लेता हूँ। उसके बाद आप मुझे एक बात ध्यान में रखनी है कि मुझे कितने वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले मुझे तो टोटल डेज डालने के लिए एक वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं इसके लिए मैं टीडी के नाम से मैं वन सेकेंड, इसके लिए मैं टीडी नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है जी। उसके बाद मुझे उसको कन्वर्ट करना है ईयर में, तो ईयर बनाने के लिए मैं एक वाई से वेरिएबल बनाता हूँ। फिर मुझे month के लिए चाहिए, month के लिए मैं क्या बनाता हूँ, एम नाम से बनाता हूँ। उसके बाद मुझे डे नाम से चाहिए, डे भी तो निकालना है उसके, तो मैं एक डे नाम से वेरिएबल बनाता हूँ जो कि मेरा डे निकालेगा। ये मुझे चार वेरिएबल की रिक्वायरमेंट है इन दिस प्रोग्राम. ओके, अब मैं क्या करूँगा, प्रिंटफ फंक्शन लिखूंगा और प्रिंटफ फंक्शन में लिखूंगा क्या, enter the number of days, enter the number, one second, number of days, यानी यूजर को देखने के बाद पता चले कि यहाँ पर उसके, उसको करना क्या है, यानी डेज के टोटल कितने नंबर है वो उसको डालना है। अब जब यूजर वो नंबर डालेगा तो वो कहीं पे जाकर तो स्टोर भी तो होगा, तो उसको मैं स्टोर कराऊंगा किस, आ, पहले तो परसेंट जो कि फॉर्मेट स्पेसिफायर है इंटीजर डेटा टाइप्स का, इसको पहले लिखना होगा। उसके बाद मैं इसे कहाँ स्टोर कराऊंगा भाई, उसको मैं टीडी जो वेरिएबल बनाया हूँ उसके अंदर मैं डाल दूंगा उसे। यानी जो भी यूजर यहाँ पर 300 दिन, 400 दिन, 500 दिन, 600 दिन, 700 दिन, उसके मन में जो भी दिन आएंगे वो डालेगा, तो वो जाकर किस वेरिएबल के अंदर असाइन हो जाएगा, इस टीडी नाम का जो वेरिएबल है इसके अंदर वो स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हमारा बात आता है लॉजिक। अब कैसे निकालेंगे ईयर, कैसे निकालेंगे month, कैसे निकालेंगे डे। तो ईयर निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, जितने भी दिन है इन टीडी के अंदर तो डाला है ना डे दिन को, उसको मैं डिवाइड करा देता हूँ 365 से, तो वो क्या निकल जाएंगे, ईयर निकल जाएंगे, ठीक है जी। ईयर के लिए तो हो गया। month के लिए क्या करें, month के लिए क्या करो कि जितने भी दिन है उनका मॉडुलस निकाल दो 365 से, और जो मॉडुलस आएगा उसको डिवाइड करा दो किससे, थर्टी से, क्योंकि एक महीने में तीस दिन होते हैं। नहीं समझे? चलिए मैं इसको अच्छे से और एक्सप्लेन करके आपको समझाऊंगा। पहले मुझे इस चीज़ को लिख लेने दीजिए। डे निकालने के लिए क्या करूँगा, डे के लिए मैं डी, डी वेरिएबल बनाया हूँ। डे निकालने के लिए मेरा भी वही बिल्कुल फंडामेंटल है। मैं करूँगा क्या कि डी टी डी के अंदर, यानी जो टी डी के अंदर क्या पड़ी हुई है, टोटल दिन पड़ी हुई है जो यूजर ने डाला है, उस टी डी के अंदर मैं मॉडुलस निकालूंगा फिर 365 से, और जो आएगा उसका मैं मॉडुलस निकालूंगा 30 से। तब हमारा पता चल जाएगा कि कितने ईयर हुआ, कितना month हुआ और कितना दिन हुआ। नहीं समझे इस चीज़ को मैं एक बार कॉपी कर लेता हूँ for explanation, better explanation. Control C करता हूँ, जाता हूँ पेंट में और यहाँ से टेक्स्ट लेकर और इसके अंदर कंट्रोल we कर देता हूँ ताकि इस लाइन को मैं आपको अच्छे से और समझा सकूँ। ठीक है, यानी ये हमारी लाइन है, इसे मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। ओके, ध्यान दीजिएगा। देखिए सबसे पहले क्या चला, सबसे पहले ये लाइन चली print F enter the number of days, यानी यहाँ पर आकर यूजर कोई डेज का नंबर डालता है, जैसे मान लो उसने डाल दिया 400, ठीक है, यानी टीडी के अंदर क्या पड़ी हुई है, टीडी के अंदर अब कितनी पड़ी हुई है, 400 पड़ी हुई है। तो ईयर निकालने के लिए क्या करेगा, 400 में तीन सौ पैंसठ से क्या होगा, 400 में तीन सौ पैंसठ से होने वाली है डिवाइड, ये 400 हो गया और 365 से होगी डिवाइड, तो ये कितने बार में जाएगा, 1, और यहाँ पर क्या होगा 365। तो अगर हम इसे माइनस कराते हैं तो 10 में से 5 गया 5, और ये क्या हो गया 9 में से 6 गया 3, ये हो गया। चलो जी, तो यानी यहाँ पर जो कोसेंट आया है ये, ये हो गया कोसेंट और ये होता है रिमाइंडर। तो जो कोसेंट आया है हमारा ये क्या हो गया ईयर, यानी ईयर के अंदर हमारा क्या हो गया एक साल। ठीक है, अब हमें month निकालने के लिए लॉजिक हमने क्या लगाया है कि m is equal to, one second, month निकालने के लिए हमारा जो लॉजिक है m is equal to T D, यानी क्या कह रहा है कि जो टी डी के अंदर दिन पड़े हुए हैं उसको तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कराओ। तो टी डी के अंदर हमारा कितना दिन पड़े हुए हैं 400, उसको हमने तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कराए। अब कह रहा है क्या, जो उसका मॉडुलस आ रहा है, मॉडुलस इसका क्या आया 35, उसको डिवाइड कराओ 30 से, यानी जो मॉडुलस है 35 को हमें फिर से फिर से डिवाइड कराना है, फिर हमें किससे कराना है 30 से डिवाइड कराना है। तो चलिए हम इसको 30 से डिवाइड कराते हैं। तो यहाँ पर मैं 30 से इसे डिवाइड कराऊंगा तो क्या आएगा, कितने बार में जाएगा 1 बार में, और ये क्या हो गया सिंपली मैं लिख दूंगा यहाँ पर 30, और मुझे रिमाइंडर इसका क्या मिलेगा 5, और कोसेंट क्या मिलेगा मुझे 1। तो यहाँ पर बेसिकली मुझे यहाँ पर डिवाइड ऑपरेटर है तो मुझे यहाँ पर इसका कोशिएंट चाहिए, यानी एक ईयर हो गया और एक month भी हो गया। ठीक है, month के अंदर अब क्या चला जाएगा, मंथ के अंदर वन चला जाएगा। शायद आप इस चीज़ को समझ रहे होंगे। उसके बाद कह रहा है डे निकालने के लिए, डे निकालने के लिए कह रहा है कि टी डी को तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कराओ और उसका रिमाइंडर क्या है, ठीक है। जब हम टी डी के अंदर टोटल कितने दिन पड़े थे, 400, नहीं समझ रहे शायद एक बार इस चीज़ को मैं आपसे बनाता हूँ, ठीक है। यानी टी डी के अंदर टोटल कितने दिन थे, 400, क्योंकि यूजर ने कितना इंटर करा है 400, उसको हमें डिवाइड कराना है किससे, 365 से, है ना। और उसका मुझे क्या चाहिए, रिमाइंडर चाहिए, क्वोशेंट नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, रिमाइंडर चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मॉडुलस ऑपरेटर यूज हुआ है ना। तो ये कितना हुआ वन, और ये कितना हो जाएगा थ्री सिक्स फाइव, और मैं इसको माइनस करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, ये थर्टी फाइव मिलेगा, है ना, थर्टी फाइव, ठीक है। अब ये जो थर्टी फाइव आया है यानी हमारा ये एक्सप्रेशन चल गया। उसके बाद फिर कह रहा है कि थर्टी फाइव को थर्टी से डिवाइड करें और उसका जो रिमाइंडर आ रहा है वो डे के अंदर डाल दीजिए, यानी ये फिर थर्टी फाइव जो हमें मिला है, वन सेकेंड, अब इसका क्या मुझे निकालना है, थर्टी से क्या कराना है, इसको हमें थर्टी से डिवाइड कराना है। अब थर्टी से डिवाइड कराएंगे तो कितने बार में जाएगा, वन बार में, और ये क्या होगा थर्टी यहाँ होगा, और ये जो मुझे रिमाइंडर इसका मिलेगा यानी फाइव, तो मुझे डे के अंदर कितना चला गया, डे के अंदर चला गया फाइव। शायद आप इस चीज़ को समझे होंगे। यानी ईयर क्या हो गया, वन ईयर हो गया, वन month हो गया और फाइव डे हो गया। अगर मैं 400 इनपुट डालूंगा, 400 डे डालूंगा तो उसको कन्वर्ट करके ईयर में एक साल निकालेगा, month में एक साल, एक महीना और डे में पाँच दिन, यानी एक साल एक महीना पाँच दिन। चलिए इस प्रोग्राम को थोड़ा एडिट कर, एडिट करके थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, ताकि कंपाइलर को तो इसका आंसर पता चल गया है कि क्या आने वाला है, कोई भी यूजर अगर कोई भी नंबर डालेगा तो, लेकिन उसको प्रिंट कराने के लिए फिर से मुझे प्रिंटफ फंक्शन लिखने होंगे ताकि आंसर हम देख सके, ठीक है। तो प्रिंटफ फंक्शन के अंदर मुझे क्या लिखने होंगे, <clears throat> मैं यहाँ पर लिखता हूँ years, years is equal to percent D, फिर स्लैश एन, ताकि न्यू लाइन से बताएगा सब चीज़ें। फिर, आ, फिर month M O N T H month is equal to percent D, फिर मैं लेता हूँ यहाँ पर स्लैश एन, फिर क्या, <clears throat> आ, फिर days equal to percent D, उसके बाद मैं यहाँ पर ईयर, ईयर परसेंट डी, यानी ईयर परसेंट डी यहाँ पर है फॉर्मेट स्पेसिफायर, तो ईयर की वैल्यू किस में पड़ी हुई है, वाई वेरिएबल के अंदर। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर वाई वेरिएबल को कॉल करना होगा। फिर, फिर मैंने यहाँ पर लिखा है month परसेंट डी, यानी यहाँ पर परसेंट डी के जगह पर यानी एम, एम month की वैल्यू किस में पड़ी हुई है, एम के अंदर, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा एम, ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पर डे चाहिए, परसेंट डी है उसका डेटा टाइप्स, यानी यहाँ पर लिख कर आएगा डे इज इक्वल टू जितनी भी डे की वैल्यू होगी वो लिख कर आएगी, तो मैं डी डाल दूंगा यहाँ पर। अभी हमारा प्रोग्राम बनकर तैयार हो गया है। चलिए मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, गेट सी एच एक बार लिखने के बाद तो मैं इससे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किया तो कंपाइल एंड रन। बेसिकली यहाँ पर मैं सेमीकोलन छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती है, इसको आप मत कीजिएगा, देख लीजिएगा एक बार। फिर कंपाइल एंड रन करते हैं। ओह शिट शिट शिट, यहाँ पर भी मैंने सेमीकोलन छोड़ ही दिया है। अब एग्जीक्यूट करते हैं। सो बेसिकली आप कोई एरर नहीं है। अब ये हमसे पूछ रहा है क्या enter the number of days, तो मैं यहाँ पर नंबर ऑफ डेज 400 डालता हूँ। तो जब मैं 400 डालूंगा तो आप बताइए कि इसका आउटपुट क्या आएगा। इसका आउटपुट क्या आएगा, हमने 400 से बनाया था तो आउटपुट क्या आया था, वन ईयर वन month और फाइव डेज। तो बेसिकली इसका आउटपुट यही आने वाला है। मैं 400 डालकर इंटर मारा तो वन ईयर्स आ रहा है, वन month आ रहा है और फाइव डेज आ रहा है। तो गाइस I hope कि आपको ये ट्रिक समझ में आया होगा, आप समझे होंगे कि ये सीजे कैसे काम कर रहा है और प्रोग्राम को भी समझे होंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए कि आपको और किस तरह की वीडियो चाहिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरह की मैं जितने भी वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक से आप अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.